नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कृषि बिल के खिलाफ 8 दिसंबर को भारत बंद। तीन कृषि कानून का विरोध कर रहे किसानों ने अब 8 दिसंबर को भारत बंद का ऐलान किया है। किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा, भारत सरकार ने वार्ता के लिए बुलाया है, हम उसमें शामिल होंगे। अगर सहमति नहीं बनी और हमारी मांग नहीं मानी गई तो भारत बंद रहेगा। किसानों ने अब आंदोलन तेज कर दिया है और सरकार से कहा है कि अगर हमारी मांग नहीं मानी गई तो हम आंदोलन और तेज करेंगे। पांचों प्रमंडल में सीबीएसई स्कूल 2021 सत्र से प्रारंभ करे मुख्यमंत्री हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि राज्य के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से पांचों प्रमंडल में सीबीएसई संबद्धता वाले सरकारी स्कूल 2021 सत्र से आरंभ किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है कि इन स्कूलों में वो सभी सुविधा यथा शिक्षक, गुणवत्ता, लाइब्रेरी, लेबोरेटरी, पुस्तकालय, कैंपस समेत अन्य सुविधा एक अग्रणी निजी सीबीएसई स्कूल जैसी होनी चाहिए। राज्य में गुटखा पर प्रतिबंध की नीति फेल, हाईकोर्ट। प्रतिबंध के बावजूद गुटखा और पान मसाले की खुलेआम बिक्री होने पर झारखंड हाईकोर्ट ने एक बार फिर नाराजगी जताई है। हाईकोर्ट ने कहा कि सरकार ने गुटखा और पान मसालों पर प्रतिबंध लगाकर लोगों से स्वास्थ्य को लेकर अच्छी नीति बनाई, लेकिन अधिकारियों की इच्छा शक्ति की कमी के कारण यह नीति फेल हो गई है। महेंद्र सिंह धोनी झारखंड के किसानों को मुफ्त में देंगे नई नस्ल की गाय। क्रिकेट के बाद जैविक खेती में करने वाले भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी जल्द ही झारखंड के किसानों को गाय मुफ्त में देंगे। इस पर उन्होंने अपना काम भी शुरू कर दिया है। बता दें, सेम्बो में उनका फार्म हाउस है। यहाँ माही का सपना आकार ले रहा है, यानी नई नस्ल की गाय तैयार की जा रही है। बताया जा रहा है कि डेनमार्क की गायों की तरह यहाँ नई नस्ल की गाय तैयार की जा रही है। झारखंड में धान खरीद शुरू नहीं होने से किसानों में आक्रोश। झारखंड में अब तक धान की खरीद शुरू नहीं होने से किसानों में आक्रोश दिखने लगा है। वहीं मुख्य विपक्षी दल भाजपा भी राज्य सरकार पर हमलावर दिखने लगी है। सरकार ने जिलों में क्रय केंद्र खोलने का आदेश तो दे दिया है, लेकिन अधिकारियों की सुस्ती के कारण कई जिलों में अब तक केंद्र सुचारू रूप से नहीं खोल पाए हैं। जहां केंद्र खुल गए हैं वहां अभी खरीद की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है। उधर गांवों में अभी से बिचौलिया सक्रिय भी हो गए हैं। युवाओं को रोजगार देने के लिए उपायुक्त कार्यालय में बैठक। रांची उपायुक्त कार्यालय की ओर से कोरोना महामारी के दौरान युवाओं को रोजगार दिलाने पर सर्वाधिक फोकस है। बता दें, हाल ही में जिला प्रशासन की ओर से एक निजी एजेंसी के साथ एमओयू कर ऑनलाइन रोजगार मेला आयोजित किया गया।
इसमें करीब चालीस हजार से अधिक युवाओं ने अब तक अपनी भागीदारी की है। इसी मुहिम को आगे बढ़ाते हुए शुक्रवार को जिला स्तरीय कौशल विकास समिति की बैठक होने जा रही है। बता दें, बैठक समाहरणालय सभागार के कक्ष संख्या 207 में होने जा रही है। इसमें कौशल विकास के तहत जिले में संचालित प्रशिक्षण पर चर्चा की जाएगी। बिजली विभाग के अधिकारी गांवों में जाकर रात को देखेंगे बिजली की स्थिति। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने राज्य के सभी गांवों में जाकर बिजली आपूर्ति और ट्रांसफार्मर की स्थिति से अवगत होने का निर्देश बिजली विभाग के अधिकारियों को दिया है। इसे लेकर बिजली विभाग के महाप्रबंधक ने कांके और बेरमो ब्लॉक के लिए विभाग के अभियंताओं की तैनाती कर दी है। बता दें, पहले चरण में कांके और बेरमो प्रखंड के गांवों को चुना गया है। पहला चरण में 27 गांवों में जाने के लिए विभाग के अधिकारियों ने इंजीनियरों की तैनाती की है। जीएसटी क्षतिपूर्ति की राशि कर्ज के रूप में लेंगे रामेश्वर उरांव। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि जीएसटी काउंसिल की बैठक में केंद्र सरकार की ओर से फिलहाल जीएसटी क्षतिपूर्ति का भुगतान करने में असमर्थता व्यक्त करते हुए राज्य सरकार के समक्ष दो विकल्प रखे गए थे। उरांव ने शुक्रवार को बताया कि पहले ऑफर में यह कहा गया था कि केंद्र सरकार आरबीआई के माध्यम से राज्य सरकारों को जीएसटी क्षतिपूर्ति की राशि कर्ज के रूप में उपलब्ध कराएगी और उसका मूलधन और सूद का वहन काउंसिल खुद करेगी। उन्होंने कहा कि झारखंड में विकास कार्यों की गति देने के लिए यह राशि की आवश्यकता है। झारखंड में दो सौ उन्नीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से चौरानवे, बोकारो पच्चीस, चतरा तीन, देवघर ग्यारह, धनबाद चौबीस, दुमका दो, पूर्वी सिंहभूम उन्नीस, गढ़वा एक, गिरिडीह एक, गोड्डा एक, गुमला चार, हजारीबाग पाँच, जामताड़ा दो, खूंटी सात, कोडरमा चार, पाकुड़ एक, पलामू एक, रामगढ़ पाँच, साहिबगंज एक, पश्चिमी सिंहभूम आठ मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख नौ हजार नौ सौ नब्बे है, जबकि एक लाख सात हजार सात सौ चौहत्तर लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ अठहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छियानवे लाख सात हजार छः सौ बत्तीस है, जबकि नब्बे लाख संतावन हजार दो सौ बयासी लोग स्वस्थ हुए और एक लाख उनचालीस हजार सात सौ चौदह की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस पैंतीस हजार आठ सौ चौबीस मिले हैं। भारत में एक्टिव केस चार लाख आठ हजार तीन सौ सोलह है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस उन्नीस सौ अड़तीस है। राज्यपाल से लव जिहाद के विरुद्ध सख्त कानून बनाने की मांग हिंदू मंच। हिंदू जागरण मंच का एक प्रतिनिधिमंडल शुक्रवार को राज्यपाल से मिला। प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल को झारखंड में लव जिहाद के विरुद्ध सख्त कानून बनाने व लागू करने को लेकर ज्ञापन सौंपा। साथ ही अब तक राज्य में घटे कुछ चर्चित मामलों को भी राज्यपाल के संज्ञान में दिया। बता दें, राज्यपाल से मिलने के बाद हिंदू जागरण मंच प्रदेश अध्यक्ष ऋषिनाथ सहदेव ने बताया कि राज्यपाल से सकारात्मक चर्चा लव जिहाद के विरुद्ध कानून बनाने को लेकर हुई।
देवघर से 12 साइबर अपराधी गिरफ्तार। साइबर अपराधियों के विरुद्ध बड़ी कार्रवाई करते हुए देवघर जिले के सारठ थाना अंतर्गत की गई छापेमारी में कुल 12 साइबर अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता मिली है। इस बाबत पुलिस अधीक्षक अश्विनी कुमार सिन्हा ने शुक्रवार को पत्रकार वार्ता में बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर गठित टीम द्वारा की गई छापेमारी में सारठ थाना के ग्राम गोबरसाला रंगमटिया से कुल 12 साइबर अपराधियों को 15 मोबाइल, 21 सिम एवं दो बाइक के साथ गिरफ्तार किया गया है। जल आपूर्ति न होने से महिलाओं ने दिया धरना। धनबाद के महुदा स्थित तेलमचो ग्रामीण जल आपूर्ति योजना को अविलंब चालू कराने की मांग को लेकर शुक्रवार को कांड्रा, तेलमचो एवं लोहापट्टी पंचायत के महिलाओं ने तेलमचो पेट्रोल पंप के समीप अपने बर्तनों के साथ धरना दिया। इस मौके पर तेलमचो पंचायत की मुखिया पूनम देवी ने कहा कि योजनाओं के संवेदक ने योजना का काम अधूरा छोड़ दिया है, जिस कारण जलापूर्ति के दौरान हमेशा तकनीकी खराबी आती रहती है। झारखंड पुलिस ने पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप पर 25 लाख रुपए इनाम रख तस्वीर जारी की। झारखंड पुलिस ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India supremo Dinesh Gop सहित सात वांछित उग्रवादी की तस्वीर जारी की है। इन उग्रवादियों को गिरफ्तार और उनके द्वारा अर्जित संपत्ति की सूचना देने वाले को इनाम देने की घोषणा झारखंड पुलिस की ओर से की गई है। बता दें, दिनेश गोप पर 25 लाख, जीदन गुड़िया पर 15 लाख, तिलकेश्वर गोप पर 10 लाख, इसी तरह सभी पर इनाम की राशि रखी गई है। इन सातों उग्रवादी और उनकी संपत्ति के बारे में किसी तरह की सूचना की जानकारी होने पर स्थानीय पुलिस अथवा रांची रेंज के डीआईजी के नंबर चौरानवे इकतीस सत्तर इकसठ अठारह, रांची एसएसपी चौरानवे इकतीस सत्तर इकसठ छत्तीस, चाईबासा एसपी चौरानवे इकतीस सत्तर चौंसठ इक्यावन को सूचित करने की अपील झारखंड पुलिस के द्वारा आम लोगों से की गई है। दुमका में बन रहे तारामंडल मार्च 2021 तक तैयार होगा। झारखंड के उप राजधानी दुमका वासियों को जल्द ही तारामंडल का लाभ मिलेगा। बता दें, झारखंड विज्ञान और प्रौद्योगिक परिषद द्वारा दुमका के सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज परिसर में तैयार किया जा रहा तारामंडल मार्च 2021 महीने तक बनकर तैयार हो जाएगा। झारखंड में कम हुआ मलेरिया, 35 फीसदी की आई कमी। मलेरिया प्रभावित राज्यों में सम्मिलित झारखंड के लिए अच्छी खबर है। बता दें, यहाँ मलेरिया के मामले में काफ़ी कमी आई है। डब्ल्यू एच ओ द्वारा इसी सोमवार को जारी विश्व मलेरिया रिपोर्ट 2020 में इसकी पुष्टि हुई है। यहाँ वर्ष 2018 की तुलना में वर्ष 2019 में मलेरिया के मामले में चौंतीस दशमलव नौ छः फीसदी की कमी आई है। वहीं मौत की संख्या भी आधी हो गई है।
कोडरमा डीसी ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना को लेकर की टास्क फोर्स की बैठक। कोडरमा उपायुक्त रमेश घोलप की अध्यक्षता में शुक्रवार को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत जिला स्तरीय टास्क फोर्स की बैठक आहूत की गई। इसमें गुड्डा गुड्डी बोर्ड, लिंगानुपात, गर्ल्स चाइल्ड सुरक्षा व बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जागरूकता से संबंधित बिंदुओं पर विस्तार रूप से चर्चा की गई। बता दें, जिला समाज कल्याण पदाधिकारी ने बताया कि कोडरमा जिला में वर्तमान में लिंगानुपात एक हज़ार पुरुष में नौ सौ चौंतीस महिलाएं हैं। धन्यवाद।